चारों तरफ से बढ़ना है। स्पीच भी देनी है, मुंह से बोलना भी है, टेलीफोन भी इस्तेमाल करना है, फेसबुक भी इस्तेमाल करना है, वीडियो भी भेजनी है, फेसबुक भी भेजना है, पोस्ट भी भेजनी है, ऑडियो रिकॉर्डिंग करके भी भेजनी है, अखबार भी भेजना है, अखबार छापना भी है, कपड़े पे भी लिखना है, बैनर भी बनाना है, दीवार पे, पे भी लिखना है, नाटक भी करना है, मंचन भी करना है, डांस करके भी करना है, गा के भी करना है।
Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक बहुत ही पुराना है। जब से हमने बोलना सीखा और बोलने से पहले भी जब से हमने इशारे करने सीखे, उसको बॉडी लैंग्वेज बोलते हैं, इशारे को। तो हमारा पहला जो मीडिया या जो कम्युनिकेशन रहा है वो हमारे हाथ पैर रहे हैं। हाथ पैर हमारे माध्यम रहे हैं, चेहरा है, जीभ है, नाक है, आँख, कान है, और उनसे हम जो बोलते हैं, जो च-, जो करते हैं, वो हमारा पहला माध्यम रहा, जिसको मीडिया बोलते हैं। हम उसका आज भी इस्तेमाल करते हैं। अगर किसी देश में चले जाएं दूसरे में, तो वहां अगर हमें उसकी भाषा नहीं आती है तो हम हाथ से इशारा करते हैं कि हमको पानी चाहिए, ये चाहिए या नहीं चाहिए। मना करते हैं हाथ से, गर्दन हिला के मना करते हैं, आंख से मना करते हैं, जीभ से मना करते हैं, मुंह से मना करते हैं, गाल से मना करते हैं, टांग से मना करते हैं, हाँ करते हैं। ये पुरानी, सबसे पुराना प्रचार का माध्यम रहा है। दरअसल जो आज मीडिया का टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हम इसके बिना कुछ कर नहीं पाएंगे। और जो ये मीडिया है, बुद्ध के समय में जो बोला करते थे, इसको बोलते थे पचन। पचन माने होता था पकाना, पच से बना हुआ है, जैसे पचाना, पचन या पाचन। पाचन माने पकाना, और पचन से ही बना है शब्द पचारक, यानी पचारक का मतलब है अभ्यास करने वाला, पकाने वाला। तो जो बात हम यहाँ बताते हैं, जो बात और भी लोग बताते हैं, जो बात आप सब लोग यहाँ बताते हैं, जो लोग, जो बात हम यहाँ सुनते हैं, जो बात यहाँ हम सारे सुनते हैं और जो हम यहाँ से सीख के जाते हैं, उसका अभ्यास कहाँ कर रहे हैं, उसको पचा कहाँ रहे हैं, वो कहाँ पचारक हो रही है, यानी कहाँ उसको पचारक पचा रहा है, अभ्यास कर रहा है, बता रहा है। अगर पचारक नहीं है हमारे पास तो बात पकेगी नहीं, और बात पकेगी नहीं तो अधीरी अधकचरी आधी कच्ची रह जाएगी और वो किसी काम की होगी नहीं। इसलिए पचारक हमको हमेशा चाहिए, बहुत चाहिए। पचारक को ही बाद में हिंदी में प्रचारक बोला जाता है।
अगर हम दुनिया के सबसे पहले ऑथेंटिक और सबसे पहले ऐतिहासिक प्रचारक की बात करें तो वो सिद्धार्थ गौतम और बुद्ध से आरंभ होता है सिस्टमेटिक तरीके से। क्योंकि प्रचार का जो सिस्टमेटिक तरीका है, एक तरीके से प्रचार करना, कितना प्रचार हुआ, कितना हमने पका लिया, कितना लोगों को बता दिया, कितना लोगों से सीख लिया, वो सबसे पहला जो मीडिया, सबसे पहला जो माध्यम था, वो बुद्ध ने डेवलप किया। उस समय तक अक्षर नहीं बने थे और कागज़ भी नहीं था और पेन भी नहीं था और पत्थर पे लिखावट भी इतनी ज़्यादा नहीं होती थी। दो चार साइन सिंबल रहते थे बस, जो उनके मरने के बाद में मिले हैं, क्योंकि पत्थर पे लिखना बड़ा मुश्किल काम था। तो उस समय जो प्रचार का यानी प्रचारक का और जो मीडिया का या जो ये जो हम प्रचार करते हैं, पब्लिशिंग करते हैं, इसका जो माध्यम रहा, उन्होंने कपड़े बनाए। यानी सारे के सारे जितने टीचर थे उनको एक सिंबल दिया कि आपको एक सा कपड़ा पहनना है। एक सा कपड़ा पहनने से दूर से ही ये प्रचार होता था कि प्रचारक आ रहे हैं, पढ़ाने वाले आ रहे हैं, पचाने वाले आ रहे हैं, समझाने वाले आ रहे हैं। फिर उन्होंने अपनी वेशभूषा बहुत अच्छी रखी, यानी कि उन्होंने अपने सर मुंडा लिए। हालाँकि सर मुंडाने का दूसरा कारण भी है, मगर ये भी कारण में आता है कि सर मुंडाने से उनकी पहचान हो गई। उस समय तक जटायु होते थे, जट होते थे, जट्टा वाले होते थे, बाल रखते थे। उन्होंने बाल कटाए, गंजे रहे, मूछें भी कटा दी, दाढ़ी भी कटा दी और सारे एक से हो गए। तो ये उनके एक सिंबल बन गया, प्रचार का माध्यम बन गया कि अगर कोई मुंडा है, अगर कोई मुछमुंडा है, अगर कोई मुंडा है, तो वो व्यक्ति बुद्ध की तरह की बात को बताने वाला होगा, उसका पकाने वाला होगा, उसको प्रचारक होगा। और सबसे बड़ी बात इससे भी थी कि उनका आचार व्यवहार, चलने का तरीका, बोलने का तरीका, खड़े होने का तरीका, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, जो उनका प्रचार का सबसे बड़ा माध्यम बना। इतना बड़ा माध्यम बना कि उसको आज तक भी कोई डिफीट नहीं कर पाया। लोगों, सभी लोगों ने बाद में वैसे ही कपड़े पहन लिए और वैसे ही प्रचार किए, और आज भी वो उन्हीं कपड़े की रोटी खाते हैं। इतना जबरदस्त प्रचारक, इतना जबरदस्त प्रचार हुआ। वो सबसे सशक्त मीडिया हमारे पास रहा, जिसका परिणाम भी पूरा आया। उस समय हमारे पास में बहुत सारी चीजें नहीं थी, मगर इन छोटी-छोटी चीजों से ही इतना प्रचार किया, इतना ज्यादा मीडिया बढ़ा दिया उन्होंने कि हम उसमें कामयाब हो गए, जीत गए। उसके बाद और भी लोगों ने प्रचार किया जो हमारे विरोधी हैं, हमारे ही वही हथकंडे लिए, वही चीजें ली, वही माध्यम लिया। तो फिर हमारे सम्राट अशोक आए। सम्राट अशोक के समय तक अक्षर बन गए। तो प्रचार का जो तरीका है, जो ब्रॉडकास्टिंग का तरीका है, वो पत्थर की किताबों पर लिखकर होने लगा और चौरासी हजार स्तूप और स्तंभ और चित्रकला बनने लगी। तो चित्रकला से, चित्र बनने से और अक्षर बनने से प्रचार का माध्यम का तरीका आया।
बुद्ध ने जो सिस्टम बनाया था वो बताते भी थे, बोलते भी थे, जगह जगह जाते थे, उनकी स्पीच भी होती थी और स्पीच को आगे डिलीवर करने वाले लोग भी होते थे। उस स्पीच को रटने वाले टीचर भी होते थे जिनका काम ही था, जिनको गड़क और भाड़क बोलते थे। भाड़क को बाद में भाड़ू की गाली दी गई और गड़क को बाद में गाली दूसरी बना दिया गया। तो ये जो प्रचार का उनका तरीका था, ये सम्राट अशोक ने सीखा और उन्होंने भिक्खुओं को बाकायदा शेल्टर दिया और भिक्खुओं को आगे बढ़ाया ताकि स्पीच और से प्रचार चलता रहे। पत्थर की किताबें आ गई और ये वेशभूषा जो प्रचार की थी वो चलती रही, माध्यम चलता रहा, हमारा मीडिया चलता रहा, काम हमारा बनता रहा। उसके बाद में बहुत बड़ा बीच में एक सिस्टम चलता रहा। लगभग 400-500 साल पहले तक हमारी डिफीट होनी शुरू करी, जब प्रचार, हमारे प्रचार के अगेंस्ट में काल्पनिक कहानियां गढ़ी गई और उन काल्पनिक कहानियों का हमसे ज्यादा प्रचार किया गया और वो जगह जगह फैलाई गई। और उनको फैलाने का तरीका भी वही था जो बुद्ध ने डेवलप किया लोगों को बताने का, मगर उन्होंने इसको गाना और मंचन करना भी स्टार्ट किया। गाने का और मंचन का यानी नाटक का भी काम शुरू हुआ और उस समय कागज वगैरह भी आया, उसके बाद ये और ज्यादा बढ़ गया और ये कागज पे घर घर जाने लगे, अक्षर ज्यादा डेवलप हो गए, भाषा ज्यादा बन गई। तो इसको प्रचार का इतना मारक तरीका किया कि वो काल्पनिक कहानियां लोगों के दिमाग में सच साबित करने में वो कामयाब हुए। उसके बाद संत आए, संतों ने प्रचार का वही तरीका निकाला, घर घर जाना, भिक्खु बनना। भिक्खु का मतलब है भ्रमण करते हुए दिखा देना, यानी दिखाना, समझाना। और भिक्खुणी का मतलब है भ्रमण करते हुए, घूमते हुए दिखाना। तो वो भ्रमण करते हुए दिखाते रहे, बताते रहे लोगों को, और प्रचार के तरीकों को गा गा कर बातें जो उनकी समझ में आई, जो पुरानी बुद्ध की बातें थी, बुद्ध का नाम तो भूल गए मगर वो बातें याद रही जो महापुरुष और जो लोगों ने सीखी, उसको वो गाते रहे, बताते रहे और अपनी अपनी भाषा में जोड़ते रहे। सारे संतों की अपनी भाषा रही और वो इसको तमाम में फैलाते रहे। वो उनका प्रचार का माध्यम था। उस समय तक प्रचार ये चलता था। उसके बाद में फिर पेरियार साहब और ज्योतिबा फुले आए। तो ज्योतिबा फुले ने जो प्रचार का माध्यम निकाला, उन्होंने किताब भी लिखी, उन्होंने स्कूल भी खोले और वो जगह जगह मुंह से स्पीच से बोल के प्रचार भी करते थे। और पेरियार साहब का तो बहुत ही कमाल का था, वो तो ट्रक पर चढ़ जाते थे और आडंबरों के खिलाफ में खूब घोषणाएं करते थे। और उनके प्रचार का तरीका तो आप पढ़ोगे तो आपको ताज्जुब होगा कि कितने कमाल का अकेले ही वो प्रचार किया करते थे। तो वो प्रचार रहा। उस समय तक ये कागज अखबार वगैरह सब आगे थे, रेडियो वगैरह आ गए। फिर प्रचार का तरीका जो आगे आया वो डॉक्टर Ambedkar ने लिया। डॉक्टर Ambedkar पत्रकार भी बन गए, उन्होंने अखबार भी निकाला, वो राइटर भी बने, राइटिंग्स उन्होंने लिखी, वो अच्छे स्पीकर भी थे, स्पीच भी देते थे, वो लोग लोगों को मोटिवेट भी करते थे। उन्होंने वो लगभग सारे काम किए जो उस समय होते थे। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने प्रेस के लिए जो जो वार्ता उनसे आता था पूछने के लिए, उनसे वो बातचीत भी करते थे ताकि वहाँ बातचीत उनकी हो सके, जा सके। जितना माध्यम उनको मिला उतना उन्होंने प्रचार का तरीका निकाला। उस प्रचार के तरीके से हम इतने कामयाब रहे कि आज हम उनकी राइटिंग्स और स्पीच को अच्छी तरह से पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं। और जो कामयाबी है वो आपके सामने है।
उसके बाद में फिर साहब Kanshiram आए। साहब Kanshiram ने फिर अखबार निकाला, वो पत्रकार भी बने, प्रेस वार्ता भी की, प्रेस वार्ता में झगड़े भी हुए उनके, वो मीटिंग्स करते थे और स्पीच करते थे। उनका सबसे अच्छा जो तरीका रहा वो रहा वॉल राइटिंग, यानी दीवार पर लिखवाने का तरीका सबसे अचूक था। और महाराष्ट्र के लोगों ने इसमें बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, क्योंकि महाराष्ट्र के लोगों ने वॉल राइटिंग में सबसे ज़्यादा, यूपी के अंदर भी जो लिखते थे वो महाराष्ट्र के लोग लिखते थे, वो मिशनरी लोग आए यहाँ, तो वॉल राइटिंग का तरीका उस समय सबसे सस्ता और सबसे बढ़िया और सबसे अचूक होता था, क्योंकि दीवारें पहले नहीं होती थी, अब दीवारें हो गई। दीवार पे लिखा हुआ जितने भी लोग आते जाते हैं सारे पढ़ते हैं और वो खत्म नहीं होता, बड़ा सस्ता होता है। नीले रंग से पोतना, सफेद दीवार मिली जाती थी, सबसे सस्ता सबसे बढ़िया, वो बड़ा मारक क्षमता रही। उसके बाद में जो आज चल रहा है माहौल, ये माहौल बड़ा एडवांस है <clears throat> और इसमें अगर आप अच्छी तरह से पचाना नहीं सीखे, पकाना नहीं सीखे तो खत्म हो जाओगे आप। क्योंकि आप अगर ध्यान दोगे तो पहले पैसे खर्च नहीं होते थे, पहले बुद्धि लगती थी, शरीर लगता था, यानी कि आपको मेहनत करनी है और बुद्धि लगती थी कि कहाँ कहाँ प्रचार करना है। तब पैसे की इतनी ज्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं थी प्रचार करने में। अखबार भी बहुत सस्ता होता था, घर घर जाके पहुंचा देते थे मिशनरी लोग। यहाँ डॉक्टर यूब सिंह जी बैठे हैं, इन्होंने खूब बंडल उठा के खूब साइकिलों पे बांटे हैं। डॉक्टर होते हुए भी इन्होंने जीवन भर जो बहुजन संकट का अखबार है वो बांटा है इन्होंने। तो पहले मेहनत ज्यादा होती थी और खबरें आराम से आती थी, खबरें आराम से जाती थी, खबरों का टाइम बहुत होता था। जैसे बुद्ध को एक बात बतानी है तो बुद्ध के पास महीनों में कुछ चल के आएगा पैदल, फिर वो महीनों में जाएगा, तो एक बात महीनों में पहुंचती थी। उसके बाद ये घटना लगी। तो अब प्रचार के माध्यम कितने सारे आ गए हैं। अब ऑडियो है, वीडियो है, सीडी है, यूट्यूब है, अब पॉडकास्ट है, यूट्यूब है, यहाँ मीडिया पे, यहाँ नेट टीवी अलग चलता है, नेट पे टीवी अलग चलता है, अखबार अलग चलता है, सब भाषाओं के अखबार अलग चलते हैं। इसके अलावा माउथ स्पीकिंग है, इसके अलावा मीटिंग्स हैं, इसके अलावा मिलना है, जुलना है, एडिटिंग है, किताबें हैं। हर तरह से मीडिया अब बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये मीडिया का बहुत बड़ा सिस्टम बन चुका है। इस बड़े सिस्टम में अगर आपने सारे तरीके से मीडिया का इस्तेमाल नहीं किया, आप हार जाओगे। और अब आपको अपनी बात बताने के लिए हर वो काम करना है, आपको नाटक करना है, आपको गाना गाना है, आपको मंचन करना है, आपको नीले रंग की टोपी लगानी है, पीले रंग की टोपी लगानी है, लाल रंग की टकानी है, यानी कि आप कपड़े बदलो, ड्रेस बदलो, नाटक करो, नाचो, गाओ, कूदो, आपकी बात में ध्यान देना चाहिए। मामला यह है कि आपकी तरफ ध्यान देने वाले कितने लोग हैं, कितने लोगों को आप अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हो इस मीडिया से, किसी भी तरह से। इसलिए जो लोग ये सोचते हैं कि अरे ये क्या कर रहा है, उछल कूद मचा रहा है, ये ये तो देखो कैसा नाटक कर रहा है, ये तो कूद रहा है, तो आपको ध्यान देना चाहिए कि मेले के अंदर जब नौटंकी वाला होता है तो बाहर वो नौटंकी में जो लोग नाचते हैं वो ग्राहक पकड़ते हैं, अपनी तरफ आकर्षित करते हैं।
और जिसकी नौटंकी पे सबसे ज़्यादा भीड़ रहती है वो ज़्यादा पैसे कमा ले जाता है, उसकी कामयाबी होती है। अब ये नौटंकियाँ जगह जगह सबको करनी पड़ेंगी। अगर ये नौटंकियाँ नहीं करेंगे आप तो लोगों को ध्यान आकर्षित नहीं कर पाएँगे। अब खेल ये है कि हमारे अखबार को कितने लोग लेते हैं, अखबार में क्या है क्या नहीं है, इससे फ़र्क नहीं पड़ रहा है। अब खेल ये है कि हमारी टीआरपी कितनी है, हमारे चैनल पे कितने लोग आ रहे हैं। अब खेल ये है कि हमारे व्यू कितने हैं, लाइक कितने हैं और हमारे चैनल पे कितने लोग आ रहे हैं। अब खेल ये है कि कितने लोग हमको देख रहे हैं और पढ़ रहे हैं। आपकी माइंड की इन्वॉल्वमेंट हमारे लिए कितनी है, ये मैटर करती है, ये मैटर नहीं करती कि कंटेंट अभी कैसा है कैसा नहीं है। क्योंकि खेल ये है कि पहले टाइम आपका आना चाहिए, टाइम कंज्यूम होना चाहिए, आप हमारे जो लोग हैं वो कहीं और नहीं जाने चाहिए। तो हमारे लोगों को प्रचार प्रसार में भटकाया जा रहा है, उनको जो एपिसोड दिखाए जा रहे हैं, उनको टीवी पे फ्री पिक्चर दिखाई जा रही है, उनको गाने दिखाए जा रहे हैं, उनको फेक फेक बेकार बेकार मसालेदार न्यूज़ दी जा रही है ताकि वो उसमें उलझे रहे हैं, वो बेकार की बातों में बहस कर रहे हैं। हमारे सारे जो मिशनरी हैं, जो लड़के मिशनरी बने थे, वो सब उन चीज़ों में लग गए। वो सारे सारे मोबाइल में लग गए, वो सारे सारे कैसेट में लग गए, गाने में लग गए, डांस करने में लग गए, मगर वो अपने लिए नहीं कर रहे हैं। वो लगे बेशक इसमें, मगर अपने के लिए लगे तो फ़ायदा होगा, वो दूसरे के लिए लग रहे हैं, इसलिए नुकसान हो रहा है। तो हमारा वैसे तो मेन स्ट्रीम कोई मीडिया हमारा है नहीं, तो छोटे मोटे जो लड़के हैं उन्होंने यूट्यूब चैनल खोलने की कोशिश की। अखबार हमारे ऑलमोस्ट खत्म हो चुके हैं, जो हमारे अखबार हैं वो है नहीं, अब अखबार कोई पढ़ता भी नहीं है। किताबें वही लोग पढ़ते हैं जिनको अन्वेषण करना हो, जिनको खोजना हो, जिनको गवेषण करना हो, जिनको रिसर्च करनी हो, वो किताब पढ़ते हैं। तो किताबें सारे वो लोग पढ़ रहे हैं, तो किताबें पढ़ने वाले भी वो लोग हैं। तो सारे के सारे जितना भी काम है वो जो यूट्यूबर चैनल कर रहे हैं उनकी एक लिमिट है और उनकी एक दिक्कत भी है। आपने अगर ध्यान दिया हो तो हम 10 महीने से काम कर रहे हैं यहाँ एक्टिव डेली। अब तो दिन में कई कई मीटिंग भी होती है, संडे को तो लगभग पूरे दिन मीटिंग होती है और लोग भी जुड़ रहे हैं, क्योंकि लोगों का जो फिगर है 700-800 का कम से कम रहता है आए गए का, जिनके नेट खत्म हो जाते हैं, जो जुड़ते हैं आज सात सौ आठ सौ डेढ़ कभी कभी सत्रह सौ अठारह सौ पहुँच जाता है, ग्यारह सौ बारह सौ भी मिनिमम रहता है। इतनी सारी मीटिंग और इतने सारे लोगों से संपर्क करने के बाद, और हम इस काम को 2012-13 से कर रहे हैं लगातार। तब छोटी छोटी मीटिंग दो आदमी की, तीन आदमी की कंसेप्ट को बताते थे, बातचीत करते थे, हर एक आदमी के पास जाते थे, जो गणमान्य व्यक्ति उनके पास भी जाते थे, जो मान्य व्यक्ति उनके पास भी, जो बड़े लोग हैं उनके पास भी, जो छोटे लोग हैं उनके पास भी। शुरू शुरू में बात नहीं समझ में आती है क्योंकि इस कंसेप्ट को झेलना इतना आसान नहीं है, क्योंकि इस कंसेप्ट में सब कुछ देना है, लेना कुछ नहीं है। आपको अपना नाम भी देना है, अपनी पहचान भी देनी है, सब कुछ खत्म करना है। मिलेगा तो संघ को मिलेगा, इंडिविजुअल व्यक्ति को नहीं मिलता। तो लोगों को इंटरेस्ट नहीं होता, कहते हमें क्या मिलेगा, संघ को मिलेगा, सबको मिलेगा, तो उससे हमारा क्या है। तो इस सोच को डेवलप करने में टाइम लग गया। तो मीडिया नहीं आया, ऐसा नहीं है कि हमने मीडिया को कॉन्टेक्ट नहीं किया। ये जो लड़के हैं, 10 20 30 लड़के हैं जो ये चलाते हैं, यूट्यूब वगैरह चलाते हैं, ऐसा नहीं है कि ये सब मेरे टच में हैं और बहुत दिन से टच में है, कई साल से टच में है, 5-7 साल से टच में है, जब से ये यूट्यूब स्टार्ट हुए तब से ये टच में है, क्योंकि मैंने एक अखबार भी चलाया है पहले।
और ये लड़के सारे अभी आए हैं और इनमें अधिकतर लड़के बेरोजगार हैं। इनमें दो तीन लोग ही ऐसे हैं जिन्होंने डिप्लोमा या कोई सर्टिफिकेट कोर्स किया हुआ है, इसका जो ये कम्युनिकेशन का होता है, मास कम्युनिकेशन का। बाकी लड़के सारे ऐसे ही हैं जो रोजी रोटी से परेशान हैं और ये अच्छा काम उनको मिल गया तो ये काम बढ़िया कर रहे हैं वो लोग। तो उनकी रोजी रोटी का सवाल है। तो हमने एक बार प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी शुरू शुरू में और बुलाए थे, तो उनको हमने आने जाने का खर्चा दिया, क्योंकि उनके खर्चे नहीं चलते हैं। जब तक आप उनको आने जाने का खर्चा नहीं दोगे वो अपनी बात नहीं कह सकते, क्योंकि उनके पास पैसे नहीं होते। वो बड़ी मुश्किल से मोबाइल खरीदते हैं, बड़ी मुश्किल से वो कैमरा खरीदते हैं, फिर उसको चलाना होता है। यूट्यूब से ज़्यादा पैसे मिलते नहीं। बहुत शातिर लोग होते हैं जो यूट्यूब से पैसे कमा लेते हैं, जो अनसंट खबरें राजनीति की डालते हैं, जो मसालेदार खबरें डालते हैं, सेक्स की खबरें डालते हैं, मारधाड़ की डालते हैं, उनको पैसा मिल जाता है। मगर जो काम की बात डालते हैं उनको ज़्यादा पैसा नहीं मिलता, क्योंकि काम की बात को देखने के लिए कम लोग हैं और फालतू की बात को देखने के लिए ज़्यादा लोग हैं। तो उनको पैसा दिया मगर उससे फायदा नहीं हुआ। फायदा इसलिए नहीं हुआ कि उन्होंने वीडियो तो लगाई मगर वो वीडियो दब गई, क्योंकि वहां तो रोज चार वीडियो पड़ती हैं। अब we the people समण संघ की जो वीडियो है वो कहाँ देखेगा आदमी, कहाँ ढूंढेगा? तो इसलिए एक दो चैनल स्पेसिफिक बने। तो पानीपत में ये नियम पास किया गया इन सब बात को देख के कि भाई एक दो चैनल से बात नहीं बनने वाली, हर व्यक्ति को चैनल बनना पड़ेगा, हर व्यक्ति को मीडिया बनना पड़ेगा, हर व्यक्ति को ब्रॉडकास्टिंग करनी पड़ेगी, हर व्यक्ति को नाटक करना पड़ेगा, हर व्यक्ति को नाटककार बनना पड़ेगा, हर व्यक्ति को मंचन करना पड़ेगा, हर व्यक्ति को स्पीकर बनना पड़ेगा, हर व्यक्ति को राइटर बनना पड़ेगा, हर व्यक्ति को एडिटर बनना पड़ेगा, हर व्यक्ति को यूट्यूबर बनना पड़ेगा, हर व्यक्ति को फेसबुकर बनना पड़ेगा। यानी हर व्यक्ति को सारे काम करने पड़ेंगे। तो आज जो राजेश दहिया जी हैं उन्होंने इस बात को समझा और उन्होंने अपने यहाँ एक रिकॉर्ड, वीडियो रिकॉर्ड करके उन्होंने भेजी और वो पांच मिनट में वीडियो लग गई। वो वीडियो आप TeamTwentTwo YouTube चैनल पर देख सकते हैं। वहाँ बहुत सारे लोगों की वीडियो लग जाती है, जो यहाँ बोलते हैं उनकी सबकी लग जाती है, मगर इससे कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि ये चैनल कभी भी बंद हो जाते हैं। ये चैनल हमारे नहीं है, दरअसल हम किसी के ऊपर डिपेंड हैं, हमारे अपने मालिक तो है नहीं, हमारे पास हमारी इतनी हिम्मत ही नहीं है, औकात ही नहीं है, हमारे पास पैसे नहीं है, ना समझ है, ना जानकारी है, और ना कोई हमें बनाने देगा फिलहाल की स्थिति में, जब तक हम इकट्ठे नहीं होते हैं। इसलिए उनका माध्यम है, उनका मीडियम है, तो उनके मीडियम में जितना काम आप कर सकते हो उतना कर लो। तो हर व्यक्ति का यूट्यूब अकाउंट फ्री बन जाता है, फेसबुक अकाउंट फ्री बन जाता है। तो अपनी बात कहे, दो मिनट की कहे, तीन मिनट की कहे, चार मिनट की कहे, उस पर डाले। अगर हमने संख्या बढ़ा दी, दस हजार यूट्यूबर हो गए, दस हजार फेसबुक के पेज हो गए, दस हजार ट्विटर वाले हो गए, तो हम जीत जाएंगे। क्योंकि इस सारे मास कम्युनिकेशन में, इस सारे के सारे जितना भी सिस्टम है मीडिया का, पब्लिशिंग का जो सिस्टम है, इसमें यूट्यूब वालों की या फेसबुक वालों की किसकी कंपनी है, किसकी कंपनी नहीं है, किसका अखबार है, किसका न्यू न्यूज़पेपर है, किसकी मैगजीन है, किसका रेडियो है, किसका टीवी है, इसकी अहमियत नहीं है।
इसमें अहमियत है वी द पीपल की, हम भारत के लोगों की है। कोई बहुत टीवी चलाए, कोई बहुत अखबार चलाए, कोई बहुत क्या बोलते हैं नेट खोले, कोई यूट्यूब की सर्विस खोले, कोई फेसबुक खोले, कोई इंस्टाग्राम खोले, कोई ट्विटर खोले, कोई अखबार बनाए, कोई मैगजीन छापे, कोई किताब छापे, और हम उसका खरीदे ना, हम उसका पढ़े ना, हम उसका यूट्यूब चैनल खोले ना, हम उसका फेसबुक चैनल देखें ना, हम उसका ट्विटर हैंडल पे बात ही ना करें, तो बेकार है। क्योंकि इन सब की जो ताकत है वो हम हैं। हम देखते हैं तो इनको पैसा मिलता है, हम देखना बंद कर देंगे तो इनको पैसा नहीं मिलेगा। एक वीडियो या फेसबुक पेज पे जो एक कोई पोस्ट या वीडियो चलती है या ट्विटर पे चलती है, उसको कितने लोगों तक पहुंचाना है, इसका बहुत बड़ा पैसा मिलता है। ये जो यूट्यूबर को, फेसबुक को पैसा मिलता है, ये तो बहुत कम है, ना ना के बराबर है। इनका मेन जो आमदनी है, एक तो उनका नेट बिकता है, यानी कि जैसे हम 226 लोग अब चार घंटे तक नेट चला रहे हैं तो नेट का पैसा हम दे रहे हैं ना, किसी का 700 का रिचार्ज है, किसी का 800 का रिचार्ज है, किसी का 500 का रिचार्ज है। ये 700, 800, 500 के जो रिचार्ज हैं, उस रिचार्ज का जो इंटरनेट होता है वो खाली सारी कंपनी इंटरनेट का पैसा नहीं लेके जाती। वो इंटरनेट तो में जो अरबों खरबों रुपया आता है वो यूट्यूब को, फेसबुक को, हर एक जो नेट पे जितना खर्च करता है उसका एक टाइम का रिकॉर्ड होता है, उसको उस परसेंटेज में पैसा मिलता है और वो अरबों खरबों में है। यानी हम जो नेट पे यहाँ अपना पैसा दे रहे हैं उसका बंटवारा खाली नेट कंपनी को नहीं होता, उसका बंटवारा उसको भी होता है जो नेट खर्च करने का माध्यम है, मीडियम है। यानी कि जो पिक्चर दिखा रहा है, जो गाने दिखा रहा है, जो एपिसोड दिखा रहा है, जो फालतू की बकवास दिखा रहा है, जो सेक्सी पिक्चर दिखा रहा है, उन सबको करोड़ों अरबों रुपया मिलता है। पहला नंबर एक तो उनकी कमाई वहां है। दूसरी कमाई उनकी वहां से होती है कि जैसे आपने देखा होगा कि चुनाव आता है तो आप जैसे ही यूट्यूब या फेसबुक खोलोगे तो उसमें कुछ वीडियो आ जाती हैं या कुछ पोस्ट आ जाती है, अपने आप आ जाती हैं, खोलते ही खोलते ही आती हैं वो। वो जो खोलते ही आती हैं वो प्रायोरिटी पे लगाई जाती हैं, उस पर प्रायोरिटी पे इसको प्रमोशन बोलते हैं, उसका लाखों रुपया देना पड़ता है। जैसे मैं यहाँ जो बात कर रहा हूं, अगर इसको मैं यूट्यूब चैनल पे लगाता हूं और यूट्यूब चैनल पे आपके घर इसको भिजवाना है तो मेरे को पैसा देना पड़ेगा। हजार लोगों को भिजवाना है तो उसका रेट अलग है, दस हजार लोगों को भिजवाना है तो उसका रेट अलग है, एक लाख लोगों को भिजवाना है तो उसका रेट अलग है। इसलिए जितनी ये पॉलिटिकल पार्टियां हैं इनका बहुत बड़ा मोटा पैसा आज के समय इंटरनेट, फेसबुक और यूट्यूब पर जाता है, क्योंकि अधिकतर लोग इस पर जुड़े हुए हैं। वी द पीपल इसको देखते हैं, अब टीवी को ज्यादा नहीं देखते, रेडियो को ज्यादा नहीं सुनते, तो इनकी कीमत ज्यादा है, इसलिए ये कंपनी अरबों खरबों में बढ़ रही है। वरना आप सोचिए कि यूट्यूब फ्री है, गूगल फ्री है, बल्कि यूट्यूब पैसा भी दे देता है, फेसबुक पैसा भी देता है, हालांकि वो पैसा भीख के बराबर है, बहुत कम है, और फिर भी इनके बड़े बड़े दफ्तर चलते हैं, इनके पोर्टल चलते हैं, लाखों कर्मचारी इनके काम कर रहे हैं, तो उनकी तनख्वाह कहाँ से आती है? ये पब्लिक से तो पैसा लेते नहीं, तो पब्लिक से पैसा नहीं लेते, मगर इनको डायरेक्ट रूप से पैसा जो नेट में खर्च करते हैं उससे मिलता है, या जो हम ऐड देखते हैं उससे थोड़ा बहुत पैसा मिलता है। ये इनकी आमदनी के सोर्स हैं, इसलिए ये बंद नहीं होंगे किसी भी हालत में। मगर क्या होता है कि सरकारी दबाव में <clears throat> या किसी की कंप्लेंट पे ये फेसबुक को, यूट्यूब को बंद कर देते हैं, उस समय दिक्कत हो जाती है, फिर दूसरा बनाओ, नया खोलो, फिर सब्सक्रिप्शन करो, लोगों तक पहुंचाओ, तो समस्या आती है।
तो समस्या से बचने का तरीका है कि जितने लोग जितने लोग भी हैं, वो अपना यूट्यूब बनाना शुरू करें। We the people का, समण संघ का, जितनी बात आती है उसको बताना शुरू करें। इसमें आलस ना करें, ये बड़ा आसान है। जिस भी व्यक्ति का जीमेल बन जाता है, वो व्यक्ति जीमेल पे यूट्यूब का अकाउंट बन जाता है। अगर आप ट्राई करोगे ना यूट्यूब की वीडियो देख लोगे तो आप बना दोगे। बस आपने ऐसे करके मोबाइल उठाना है, ये मोबाइल आपने उठाया हाथ में और आपने रिकॉर्डिंग शुरू करी और बटन क्लिक किया और वो चली गई और वो वीडियो बन गई। ऐसी वीडियो आप रोज दसियों हजार बना सकते हैं और आपको बनानी चाहिए। अगर आपने ज़्यादा मेहनत की तो दो चार पाँच हजार रुपये आपको मिल भी सकते हैं साल में, तीन साल में। वो बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है तब पैसा मिलता है। जेन्युइन वीडियो में पैसा कम मिलता है। इसलिए इस काम के लिए जो आज का मीडिया है वो कभी जो लोकल मीडिया है, जिसको हम अपना मीडिया बोलते हैं, या जो मेन मीडिया है, वो वी द पीपल का काम नहीं करेगा कभी भी। वो कभी नहीं वी द पीपल को प्रचारित करेगा, उसने आज तक प्रचारित नहीं किया। क्यों नहीं करेगा उसका कारण बताता हूं आपको। वी द पीपल ये कहता है कि सब इकट्ठे होके आ जाएं, सारे संगठन एक हो जाएं, सारे लोग एक हो जाएं। अगर सब एक हो गए तो वी द पीपल मीडिया को भी कहता है कि भाई एक ही मीडिया बनाओ। एक मीडिया बनाने से बड़ा फायदा है, एक मीडिया बनेंगे तो उसको लाखों करोड़ों लोग देखेंगे, तो बात पहुंचेगी वहां तक, तो बड़ा मीडिया बनेगा, तो बड़ा मीडिया बनेगा तो पूरी दुनिया की उसको एड भी मिलेंगी, पैसा भी मिलेगा, बहुत बड़ा फायदा है। मगर बड़े बड़े फायदे को वो समझते नहीं है, ना उनको हिम्मत है कि वो इसको करें। तो वो छोटे छोटे फायदे के लिए छोटे छोटे मीडिया सेंटर खोले हुए हैं। ये ठीक ऐसे ही है जैसे लोगों ने छोटे छोटे संगठन बनाए हुए हैं, दस लोगों का संगठन, बीस लोगों का संगठन, चालीस लोगों का, उससे कोई रिजल्ट नहीं आता। ऐसे ही इस मीडिया से रिजल्ट नहीं आता। अच्छा, हम सबको एक कहने के लिए कह रहे हैं, अगर इस मीडिया ने सबको ये कहना शुरू कर दिया कि सारे लोग एक हो जाओ और सारे लोग एक हो गए, तो अभी मीडिया सबसे अलग अलग पैसा लेता है, किसी से पाँच सौ, किसी हजार, किसी पाँच हजार, जैसी जिसकी रिक्वायरमेंट है, जैसी जिसकी जरूरत है। अगर सारे एक हो गए, समण संघ तो पैसा देगा नहीं, क्योंकि समण संघ तो ना पैसा लेता है और ना देगा। ये बात उनको बता रखी है कि भाई हमारे पास पैसे नहीं है देने के लिए, तो हमारे पास पैसे नहीं है उनको देने के लिए, इसलिए वो आते भी नहीं है, इसलिए वो जिक्र भी नहीं करते, इसलिए वो इनमें से हमारे किसी भी आदमी का कोई इंटरव्यू लेते भी नहीं और वो कभी इसको प्रचारित भी नहीं करते। इतनी सारी मीटिंग लगी हुई है और बहुत मीटिंग लगी है, वो नहीं आते, और कभी आएंगे भी तो एक आध वीडियो वीडियो लगा देंगे, मगर उनका इंटरेस्ट नहीं है, उनके पैकेज चलते हैं। दस लोग जाते हैं कहीं पे तो वो चालीस पचास हजार रुपये लेते हैं, आने जाने का खर्चा लेते हैं, गाड़ी का पेट्रोल लेते हैं, उनका घर चलता है, चलना चाहिए, हमारा उनसे कोई ऐसा विरोध नहीं है, मगर हमें अपने पैरों पर खड़े हो जाना चाहिए, हमें किसी के भरोसे नहीं रहना चाहिए। अगर आप अपने पैरों पर नहीं खड़े हुए और बुद्ध की तरह आप खुद प्रचारक नहीं बने, और साहब Kanshiram की तरह आप खुद प्रचारक नहीं बने, और आपने अगर क्या बोलते हैं जो हमारे डॉक्टर Ambedkar हैं, अगर उनकी तरह आपने खुद अपना अखबार नहीं निकाला और खुद नहीं बांटा, खुद पढ़ के नहीं सुनाया, तो हम कामयाब नहीं होंगे। तो तब तो माध्यम बहुत कम था, तब तो मीडिया बहुत कम था, अब तो मीडिया का नंबर्स है हमारे पास में, हम कहीं भी जा सकते हैं, कुछ भी बात कह सकते हैं, audio, video, CD, laptop, mobile, नेट है, टीवी है, ऑडियो है, पॉड है, ट्विटर है, विस्टा है, इतनी सारी चीजें हैं, इतनी सारी चीजें हैं कि आप अगर इच्छा इसकी कर लेंगे, इसका मन बना लेंगे तो अरबों रुपए का काम आप कर देंगे। अरबों रुपए का इसलिए है क्योंकि अरबों रुपया दे के जब लाखों लोगों तक आदमी पहुंचते हैं और लाखों लोग अगर ये काम शुरू करें तो समण संघ का अरबों रुपया बचा लेंगे। हमारा काम तो प्रचार करना है, प्रचार करना है, समण संघ की बात को आगे तक पहुंचाना है, इस बात को पहुंचाना है, जुड़ना है और जोड़ना है। जिद है जुड़ने की, जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जिद है जिंदा रहने की। इस बात को आगे प्रचारित करने के लिए जितनी तेजी से आप लग जाएंगे उतनी तेजी से काम बन जाएगा। आएगा कोई नहीं आपकी बात को प्रचार करने के, ध्यान रखना। दस महीने हो गए हैं, आपने खूब ट्राई कर लिया, और दस महीने ट्राई कर लीजिए, और दस दस महीने ट्राई कर लीजिए, कोई नहीं आएगा। और एक दिन में बात प्रचारित हो सकती है अगर आपके पास में दस करोड़ रुपया हो तो। तो दस करोड़ रुपया है नहीं, मगर हमारे पास में लाखों आदमी हैं, दसियों करोड़ आदमी हैं। तो आदमी की कीमत है, हर जगह we the people की कीमत है। ये नेट वेट की कोई कीमत नहीं है, इस फेसबुक वेसबुक की कोई कीमत नहीं है, ये तो माध्यम है, ये तो आज है कल नहीं है। आदमी रहेंगे तो वो खुद भी बात कर लेंगे। इसलिए चारों तरफ से बढ़ना है, स्पीच भी देनी है, मुंह से बोलना भी है, टेलीफोन भी इस्तेमाल करना है, फेसबुक भी इस्तेमाल करना है, वीडियो भी भेजनी है, फेसबुक भी भेजना है, पोस्ट भी भेजनी है, ऑडियो रिकॉर्डिंग करके भी भेजनी है, अखबार भी भेजना है, अखबार छापना भी है, कपड़े पे भी लिखना है, बैनर भी बनाना है, दीवार पे, पे भी लिखना है, नाटक भी करना है, मंचन भी करना है, डांस करके भी करना है, गा के भी करना है, बोल के भी करना है, हंस के भी करना है, चुटकुले बना के भी करना है, हर तरह से जैसे भी होगा, जितनी जल्दी हर तरह से इसको प्रचारित करना शुरू कर देंगे उतनी जल्दी हमारा मामला पक जाएगा, प्रचारित हो जाएगा, हम जीत जाएंगे। और हमारी जिद है इस बार हम जीत के मानेंगे, ये ध्यान रखना। कोई व्यक्ति में अगर संशय हो, डाउट हो तो पक्का कर ले कि हम जीत के मानेंगे। हमारे अकेले बाबा साहब, अकेले बुद्ध, अकेले पेरियार जब इतना बड़ा काम कर गए, अभी तो हम करोड़ों की संख्या में हैं। सिर्फ जुड़ना है, सिर्फ जुड़ना है, जीतने में देर नहीं है। जितनी जल्दी जुड़ जाएंगे उतनी जल्दी जीत जाएंगे। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu साधु साधु।